जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। कुछ समय पहले जब मेरे एक दोस्त ने मुझे बताया था कि विदेशों में बच्चों को रखने के लिए काफ़ी कड़े नियमों का पालन करना पड़ता है, तब मैं उन नियमों को सुनकर वाकई में भौचक्का रह गया था कि आप वहाँ पे अपने बच्चे को गोद में लेकर नहीं घूम सकते, गाड़ी में उसको गोद में लेकर सीट पे नहीं बैठ सकते, माथे पे तिलक लगाना, अपने साथ बिस्तर में सुलाना, खाना खिलाने का भी एक पर्टिकुलर तरीका बताया जाता है वहाँ पर। तो ये सुन के मुझको बड़ा अचंभित लगा था कि यार ये सब चीज़ें मतलब क्यों फॉलो करवाई जाती हैं। हालांकि अगर हम उन तरीकों को देखें तो उन तरीकों से आप बच्चों की परवरिश अच्छे से कर सकते हैं, लेकिन भारत में हम लोगों ने ये सब चीज़ें कभी देखी नहीं। और अब इसी एक विषय के ऊपर एक सच्ची घटनाओं से प्रेरित कहानी Mrs Chatterjee Vs Norway के नाम से रिलीज़ होने वाली है। नॉर्वे का नाम अभी हमने कुछ ही दिनों पहले जावेद अख्तर के मुंह से पाकिस्तान में भी सुना था, जब उन्होंने आतंकियों का जिक्र करते हुए नॉर्वे का नाम लिया था, और अब नॉर्वे के नाम से मूवी ही सामने आ गई है। Rani Mukerji इस मूवी में प्रधान किरदार निभाते हुए नजर आने वाली हैं और वो इसमें एक बंगाली माँ का किरदार निभाएंगी जिनके कि दो बच्चों को उनसे छीन लिया जाता है कुछ इन कारणों से जो कि कहीं से कहीं तक भी कारण लगते भी नहीं हैं। फिर किस तरीके से पूरी परिस्थितियां बदलती हैं, क्या कुछ होता है, वही सब कुछ इस मूवी में बताया गया। तो ज़रा डिटेल में जान लेते हैं कि क्या कुछ है ट्रेलर में और क्यों ये मूवी आपकी एक मस्ट वॉच मूवीज़ की लिस्ट में शामिल हो सकती है। बॉलीवुड अभिनेत्री Rani Mukerji अपनी बेहतरीन अदाकारी के लिए जानी जाती हैं। एक्ट्रेस जिस किरदार को निभाती हैं उसमें वो ढल भी जाती हैं। वहीं अब वो अपनी film Mrs Chatterjee versus Norway के साथ एक बार फिर फैंस का दिल जीतने आ गई। फिल्म का ट्रेलर रिलीज हो गया है जो कि काफ़ी दमदार लग रहा है। ये एक माँ की कहानी है जो अपने बच्चों और पति के साथ नॉर्वे में रहती है, लेकिन फिर कुछ ऐसा होता है कि वो अपने बच्चों के लिए पूरे देश के खिलाफ लड़ाई लड़ती है। Mrs Chatterjee Vs Norway के ट्रेलर की शुरुआत मिसेस चैटर्जी के किरदार से ही होती है, जो कोलकाता को छोड़कर नॉर्वे आकर अपने पति और बच्चों के साथ रह रही हैं। मिसेस चैटर्जी की ज़िंदगी खुशहाल चल रही होती है कि एक दिन कुछ ऐसा हो जाता है जो सब कुछ बदल देता है। उनके दोनों बच्चों को कानून के हवाले कर दिया जाता है और उनसे छीन लिया जाता है और कहा जाता है कि वो एक अच्छी माँ नहीं। इसके बाद मिसेस चैटर्जी की अपने बच्चों को वापस पाने की लड़ाई शुरू होती है और वो पूरे देश के खिलाफ खड़ी हो जाती है। ट्रेलर में बहुत सी चीज़ें दिखाई गई हैं जो आपका दिल छू लेंगी। कैसे एक माँ अपने बच्चों के लिए हर हद को पार करने के लिए तैयार रहती है। वहीं ट्रेलर में कई महत्वपूर्ण बातों को भी दिखाया गया है, जैसे बच्चों को हाथ से खाना खिलाना, अपने साथ सुलाना या फिर माथे पे काला टीका लगाना, जिन्हें हम संस्कार मानते हैं, लेकिन वहाँ मतलब कि विदेशों में इन्हीं बातों को खामियां दिखाकर मिसेस चैटर्जी को एक अच्छी माँ ना होने का ठप्पा लगा दिया जाता है। Mrs Chatterjee Vs Norway 17 मार्च को सिनेमाघरों में दस्तक देगी। इस फिल्म में Rani Mukerji के अलावा Jim Sarbh, नीना गुप्ता और अनिर्बन भट्टाचार्य मुख्य भूमिका में। इस फिल्म का निर्देशन Ashima Chibber ने किया है। पहले ये फिल्म 3 मार्च को रिलीज होने वाली थी, लेकिन बाद में इसकी रिलीज डेट को 21 मार्च कर दिया गया। वहीं अब आखिरकार ये 17 तारीख को रिलीज होगी। अगर हम इस मूवी के बारे में बात करें तो आज की डेट में सभी एक्टर्स एक दूसरे के साथ मिल बांट कर काम कर रहे हैं। ऐसे में आलिया भट्ट ने भी इस ट्रेलर को अपने सोशल मीडिया साइट पर शेयर करते हुए लिखा कि weeping what a moving trailer. इसके अलावा अर्जुन कपूर, जो कि आजकल ऐसा लगता है सोशल मीडिया पर बैठकर बस दूसरों के बारे में बातें करते रहते हैं, उन्होंने भी इस मूवी को सपोर्ट करते हुए लिखा कि and here we have the true story of an immigrant Indian mother's battle against the foster case system.
Shaken to the core by the sheer emotional strength of the trailer and story. और भाई करण जौहर भी इस पूरे गोते में कूद गए और उन्होंने बताया कि भैया मैं तो ये मूवी को देख चुका हूँ और मैं जानता हूँ कि ये Rani Mukerji की अब तक की सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस है। तो भाई Rani Mukerji एक बार फिर से एक मर्दानी टाइप के किरदार के साथ वापसी कर रही हैं और वाकई में ट्रेलर काफ़ी अच्छा लग रहा है देखकर, और ट्रेलर देखकर ऐसा लग रहा है कि इसको तरीके से बनाया भी गया है। हालांकि ऑब्वियस सी बात है ये एक मास एंटरटेनमेंट वाली मूवी नहीं है, लेकिन अगर ये मूवी अपने स्तर पर अच्छा करके जाती है तो ये मूवी लवर्स के लिए और जो अच्छा कंटेंट को देखने की उम्मीद रखते हैं हमेशा थिएटर्स में जाकर, उनके लिए एक अच्छा मौका हो सकता है। बाकी ट्रेलर देखकर तो काफ़ी प्रॉमिसिंग लग रहा है, बाकी मूवी देखने के बाद ही पता चलेगा कि वहाँ पर कितनी ज़्यादा प्रॉमिस मतलब निकल के सामने भी आ पाती है। Rani Mukerji ने हालांकि अव्वल दर्जे का काम किया, ये क्लियरली दिखाई पड़ रहा है। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।